दोस्तो नदियों और समंदरों को पार करने के लिए लोग सदियों से पूल बनाते आये हैं दुनिया का सबसे पहला लोहे से बना ब्रीज इंगलेंड की सेवरन नदी पर 1781 में बनाय गया था तब से आज तक हजारों ब्रीज बनाय गये हैं आज के इस वडियों में हम बात करने जा रहे हैं दुनिया के पाथ सबसे लंबे ब्रीज के बारे में तो आए बिना देरी कि ये जानते हैं कौन से हैं दुनिया के पाथ सबसे लंबे ब्रीज इससे पहले दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इससे सब्सक्राइब जरू करें ताके आप और भी जानकरे वाले वीडियो देख सके पाच्वे नमबर पर है वेनन वेये ग्रैंड ब्रेज ये ब्रेज चैना की दो बड़े शहर जेंग्जो और शियान को जोड़ता है इस पूल का निर्मान 2008 में हुआ था तब तक ये दुनिया का सबसे लंबा ब्रेज था लेकिन बाद में जो ब्रेज बने उनने इसका भी रेकॉर्ड तोड़ दिया इस ब्रेज की लंबाई है 80 किल चैना की चैना की सबसे बड़े शहर इसका निर्मान 2010 में खत्म हुआ ये ब्रेज बनाए गया है इस ब्रेज को 3100 बड़े बड़े पायर्स का सपोर्ट दिया गया है और इसे भुकम प्रूब भी बनाए गया है ताकि भुकम आने पर भी इसे कोई नुकसा ना हो इस ब्रेज की लंबाई है 115 किलोमेटर दूसरे नंबर पर है शांगोवा काउशूंग वायड़क तैवन के हाइश्पीड रेल्वे नेटवर्क के लिए ये पुल बनाए गया ये दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा ब्रीज है रेल्वे में बैट कार अगर आप इस ब्रीज पर सफर करेंगे तो आप सोचेंगे ये कब खत्म होगा एक शेर से बैटने के बाद ये ब्रीज डायर्क आपको दूसरे शेर में ले जाएगा इस ब्रीज की लंबाई है 157 क और पहले नमर पर है दानियंग कुशन ग्रैंड ब्रीज 2010 में बना ये ब्रीज आज तक का सबसे लंबा ब्रीज है ये चाइना के बिजिंग और शांगाई शेर का हिस्सा है इस ब्रीज से अगर आप सफर करेंगे और खिर्की के बाहर देखेंगे तो आपको लगेगा कि आ आप हवा में है और आपको घंटों तक जमी नहीं दिखेगी सर्दी के मोसम में इस ब्रीज से सपर करने का और ही मजा है क्योंकि सर्दी के मोसम में यहाँ पर धुन पड़ती है और धुन से नजारा काफी रोमा चक दिखता है इस ब्रीज के लंबाई है 165 किलोमेटर ये ज जान करें वाले वीडियो देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद